हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपना बहुत सा ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी चीज़ की रेसिपी लेके आई हूँ जो आपकी डाइट में ना अगर आप इंक्लूड कर लेंगे तो बहुत बेनिफिट देता है, वेट लॉस में हेल्प करता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करके रखता है। आप सोच रहे होंगे क्या, किस चीज़ का पाउडर है, तो ये है flex seed का पाउडर, जिसे आप अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिए। इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। मैं इसे बता देती हूँ आपको कैसे बनाना है। सबसे पहले हम कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें एक कटोरी flex seed डाल के इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो welcome है आप सभी का मेरे चैनल में foodlifeprocess में, जहां आप लोग को मिलती है बहुत ही tasty easy recipes, healthy recipes जो आप अपने घर में बना सकते हैं एनी टाइम, बिना किसी झंझट के। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Flex seed को जब हम रोस्ट करते हैं ना तो ये बहुत ज़्यादा उड़ती है, तो इसलिए ना आप जब flex seed को रोस्ट करें तो एक प्लेट लेके इसको इस तरीके से कवर कर सकते हैं और उसके बाद हाँ अंदर से आप छलनी से इसे अच्छे से चलाते रहिएगा, उससे आपका अच्छे से flex seed रोस्ट हो जाएगा। flexseeds को ना अलसी भी कहते हैं, तीसी भी कहते हैं, लोग कहते हैं कड़वा होता है, पर अगर आप इसे इस तरीके से रोस्ट करके बनाएंगे ना इसका पाउडर, तो ये जी बिल्कुल भी कड़वा नहीं होगा और इसकी ना बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट डिशेज़ में आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे ना बहुत हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगी कि आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। आप अगर चाहते हैं तो इसका पाउडर बना के स्टोर भी कर सकते हैं, आराम से 10 से 15 दिन स्टोर कर सकते हैं आप इसे किसी भी एयर टाइट जार में या कंटेनर में डाल के। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। बस जब भी आपको हाँ इसकी इससे कुछ बनाना हो वो पाउडर निकालिए और एकदम फटाफट बना लीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। देखिए हमारे flex seed ना रोस्ट हो चुके हैं, तो अब मैं इसे कढ़ाई से निकाल देती हूँ। जब ये रोस्ट होगा ना इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और इसके ना दाने ना फटने लगेंगे, वो वाइट वाइट दिखने लगेंगे हल्के हल्के, आप देख सकते हैं। और रोस्ट होते टाइम ना ये एकदम से फटते हैं, उड़ते हैं, तो उसका बहुत ध्यान रखिएगा। मैं आपको इस वीडियो में ना flex seed का पाउडर कैसे बनाते हैं वो भी बताने जा बता रही हूँ और साथ में ना एक रेसिपी भी शेयर करने जा रही हूँ जिसे आप flex seed से बनाएंगे वो बहुत टेस्टी लगती है। हमारे घर पे ना अक्सर मैं ये flex seed से ना बनाती हूँ, सबको बहुत अच्छा लगता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Flex seed रोस्ट करने के बाद ना जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर का पाउडर बना लेना है। इस पाउडर को आप आराम से 10 से 15 दिन एयर टाइट कंटेनर में जार में डालकर स्टोर कर सकते हैं। बिना फ्रिज में रखे भी ये बहुत दिनों तक आराम से चलता है, तो ख़राब होने की बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। मैंने इसे ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अब मैं इसका ढक्कन लगाकर एक पाउडर बना लेती हूँ। देख सकते हैं हमने किस तरीके का पाउडर बनाया है। पाउडर बनाते वक्त ना मिक्सर को ना पल्स मोड पे एक से दो बार चला लीजिएगा, ये बहुत अच्छे से पाउडर बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए अब मैं इसे कटोरी में निकाल देती हूँ, ट्रांसफ़र कर देती हूँ। उसके बाद मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करने जा शेयर करूँगी कि हम इसे किस तरीके से बना सकते हैं। चटनी बनाऊँगी मैं इससे और वो बहुत टेस्टी चटनी बनेगी। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। बीपी वालों को ना अक्सर डॉक्टर रिकमेंड करता है कि ये अपनी डाइट में इंक्लूड करो। आपका लो या हाई बीपी है वो सबको कंट्रोल करने में बहुत हेल्प करता है। बस एक बार इस तरीके से ना आप पाउडर बना कर के स्टोर कर लीजिए, बहुत टाइम तक, लंबे टाइम तक ये पाउडर ना स्टोर कर सकते हैं आप और चलता भी है। और इसे आप किस कई तरीके से अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। आटा गूंदते हैं तो उसमें एक चम्मच डालकर आप आटा गूंद लीजिए, उससे बिल्कुल भी टेस्ट ख़राब नहीं होगा। हमारा पाउडर बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए अब मैं आप इसको इससे चटनी बनाना सिखाती हूँ और चटनी बहुत टेस्टी बनती है। मैं अक्सर अपने घर में बनाती हूँ, आपको बहुत पसंद आने वाली है। Flex seed powder की चटनी बनाने के लिए हम इसे जिस कटोरी में, बाउल में हमें चटनी बनानी है उस बाउल में दो से तीन चम्मच हम flex seed डाल देंगे। उसके बाद ना हम इसमें अपने कटे हुए प्याज डाल देंगे। उसके बाद ना हम इसमें कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची ना आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कीजिएगा, जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उतना ही डालिएगा। मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाला है। उसके बाद नमक का भी बहुत ध्यान से इस्तेमाल कीजिएगा। फिर हम इसमें ना पानी डालेंगे और इसका घोल रेडी कर लेंगे, पेस्ट रेडी कर लेंगे। ये पानी बहुत ऑब्ज़र्व करता है, इसलिए ना थोड़ा ज़्यादा पानी डालिएगा क्योंकि इसे ना रनी सा घोल बनाना है। और पाँच से छः मिनट बाद आप देखेंगे ना कि ये पानी इसने पूरा का पूरा सोख लिया होगा। तो पानी डालते वक्त ना तो कंजूसी मत कीजिएगा, थोड़ा सा डाल दीजिएगा, ज़्यादा रनी सा बना दीजिएगा। और ऐसा भी रनी नहीं कि पूरा पानी पानी बह रहा है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है ना तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया कीजिए। और चैनल पर नया है, वीडियो पर फर्स्ट टाइम है तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो की जल्द से जल्द आप तक मिल सके। तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा।